चलिए तो शुरू करते हैं वर्क एनर्जी पावर का फोर्टीन पार्ट और इसमें हम लोग डिस्कस करने वाले हैं numericals on circular motion in vertical plane. तो लास्ट वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किया था कि circular motion vertical plane में आपका circular motion किस तरीके से होता है। उसमें हम लोगों ने केस डिस्कस किया था स्ट्रिंग का और रॉड का। दोनों ही केस में हम लोगों ने डिस्कस किया था कि half circle, lower half circle को कंप्लीट करने के लिए कितना वेलोसिटी आपको देना है लोएस्ट पॉइंट पे। हम लोगों ने जो भी वेलोसिटी याद किया लोएस्ट पॉइंट पे, वही आपका एग्जाम्स में ज़रूरत आएंगे। तो लोएस्ट पॉइंट पे कितना वेलोसिटी दिया जाए ताकि वो हाफ सर्किल कंप्लीट करे या फुल सर्किल कंप्लीट करे। तो चलिए हम लोग उसी वैल्यूज़ को यूज़ करते हुए, आपको वैल्यूज़ याद रखने हैं, आपको कौन-कौन सा वैल्यू याद रखना है वो आप क्वेश्चन से डिसाइड करते हैं, कर सकते हैं। आप एच सी वर्मा सॉल्व कर सकते हैं आप या डी सी पांडे सॉल्व कर सकते हैं कोई भी बुक अपने अकॉर्डिंग। तो उन बुक्स को सॉल्व कर कर आपको पता चल जाएगा कि कौन-कौन सा वैल्यू क्वेश्चंस को बनाने में यूज़ आता है। हालांकि मैं यहाँ पर ऑलरेडी ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चन, अच्छे जो क्वेश्चन हैं उनको इंक्लूड कर रहा हूँ, तो आपको इससे भी आइडिया काफ़ी हद तक लग जाएगा, राइट। लेकिन आपको फिर भी खुद से क्वेश्चन को प्रैक्टिस करना है। ए, किसी और को सॉल्व करते हुए देखना क्वेश्चन बिल्कुल आसान लगता है, लेकिन मैं हमेशा आपको बता रहा हूँ कि खुद से जब क्वेश्चन सॉल्व करना हो तो हर छोटा-छोटा जो डिसीजन है वो आपको खुद से लेना होता है, थोड़ा मुश्किल होता है, करेक्ट। तो आपको प्रैक्टिस करना होगा। अगर आपको प्रैक्टिस हो जाएगा तो उसके बाद आपको डर नहीं लगेगा क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने में। तो चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं। तो चैनल का नाम है NEWTON 9.8 और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं circular motion in vertical plane. तो क्वेश्चन नंबर वन में शुरुआत करते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर वन में लिखा हुआ कि फाइंड वेलोसिटी यू, आपको निकालना है velocity u so that bob completes full circle. आपको निकालना है कि कितना हम लोग यू दें ताकि वो फुल सर्किल कंप्लीट करे। ये स्ट्रिंग है आपका। फिर सेकंड में दिया हुआ कि able to make angle 60 degree with vertical, आपको इतना वेलोसिटी देना है ताकि वो 60 डिग्री वर्टिकल से स्ट्रिंग जो है कितना बनाए, 60 डिग्री बनाए, राइट। आप जितना वेलोसिटी देते जाएंगे उतना ऊपर जाते जाता है। फिर नेक्स्ट केस में निकालना है कि find tension in a string in above case, मतलब लास्ट वाले केस बी में टेंशन कितना होगा स्ट्रिंग में when bob is at lowest point, जब आपका बॉब होगा लोएस्ट पॉइंट पे। तो क्वेश्चन में अप्रोच करने का तरीका यह है कि फर्स्ट, फर्स्ट केस जो हम लोग याद कर रख चुके हैं कि लोएस्ट पॉइंट पे कितना वेलोसिटी होता है फुल सर्किल कंप्लीट करने के लिए, जो सेकेंड पार्ट है उसमें हम लोग ये निकाल लेंगे कि 60 डिग्री पहुंचने के लिए कितना वेलोसिटी चाहिए, उसको हम लोग कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी लगाकर बनाने वाले हैं। एनर्जी को हम लोग कंजर्व कर देंगे इनिशियल लोएस्ट पॉइंट पे और 60 डिग्री पे। और थर्ड पार्ट में आपको पता है कि हम लोगों ने लास्ट के वीडियो में भी एक क्वेश्चन इस तरह से सॉल्व किया था कि टेंशन कैसे निकालते हैं। तो टेंशन को फोर्स ऊपर के लगाएंगे, ऊपर की तरफ लगाएंगे टेंशन को, और जो ग्रेविटी और सेंट्रीफ्यूगल है वो नीचे की तरफ लगेगा। तो आप खुद से इसको ट्राई कर सकते हैं, इतने हिंट पे आप काम कर सकते हैं और मैं इसको सॉल्व करता हूँ, राइट।
तो चलिए, तो फर्स्ट पार्ट में जो है यू जो मिनिमम होता है complete circular motion, this is equal to under root five G L. इसमें कुछ नहीं करना है, हम लोगों ने डिस्कस किया था। तो फाइव जी का वैल्यू आपका टेन हो गया, एल का वैल्यू आपका टू मीटर हो चुका है, तो आपका हंड्रेड अंडर रूट हंड्रेड जो कि टेन मीटर पर सेकेंड हो गया। तो आप मिनिमम टेन मीटर पर सेकेंड देंगे वेलोसिटी तो circular motion को कंप्लीट कर लेगा, right, full circular motion. Second part में जो पार्ट बी है, this was part A, part B है उसमें आपसे पूछा गया कितना वेलोसिटी दिया है ताकि वो सिक्सटी डिग्री एंगल सबटेंड करे मैक्सिमम। तो चलिए हम लोग डायग्राम को ड्रॉ कर लेते हैं। आपका ब्लॉक यहाँ है, या बोले पॉइंट मास या बॉब, आप कुछ भी बोल सकते हैं, और उसके बाद इसको यहाँ से यहाँ पहुँचना है, जो एंगल सबटेंड होना है यहाँ पर सिक्सटी डिग्री, राइट। तो ये थीटा आपका है सिक्सटी डिग्री। देखिए आपको एक यहाँ मैं वैल्यू ही बताऊंगा, उसको आपको याद रखना है, circular motion में काफ़ी यूजफुल वैल्यू है और आपको रोटेशन में भी ये काम आता है कि ये जो हाइट है, ये हाइट कितना आता है, इस हाइट का वैल्यू हम लोग को याद रखना है। तो ये आप देख सकते हैं पूरा जो ऊपर से सेंटर से जो पूरा लेंथ एल है और ये जो लेंथ है आप देख सकते हैं ये भी आपका एल है। तो इस राइट एंगल ट्रायंगल में आप देख सकते हैं this length will become L cos theta, ये लेंथ कितना हो जाएगा एल कॉस थीटा। तो अगर आप एच का बात करेंगे तो एच का जो वैल्यू हो जाएगा वो हो जाएगा पूरा ऊपर से नीचे तक आपका एल है, मैं आपको दिखा देता हूँ एक सेकेंड। पूरा जो यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस है वो एल है और यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस हो गया एल कॉस थीटा, राइट, पूरा हो गया एल, आप देख सकते हैं, और यहाँ से यहाँ तक का एल कॉस थीटा हो चुका है। तो हम लोग फाइनली लिख सकते हैं H equal to L minus L cos theta. इस वैल्यू को आप थोड़ा ध्यान रखेंगे, इसको हम लोग बार बार यूज़ करते हैं क्वेश्चंस में। तो L into one minus cos theta, ये वैल्यू काफ़ी यूजफुल है, आपको नहीं पता है कितना यूजफुल है। आपको मैं दिखाऊंगा कैसे मैं इसको यूज़ करते जाता हूँ फटाफट, लेकिन आपको इसको याद रखना है तभी मैं यूज़ कर पाऊंगा, नहीं तो आपको ऐसे दिक्कत होगा क्वेश्चन को सॉल्व करने में। तो एच हो चुका है हम लोग का, राइट। अब हम लोग कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी लगाएंगे, तो कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी आप लिख सकते हैं U I plus K I is equal to U F plus K F, right. So आप ऐसा अगर लिखते हैं तो इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी आप ऑब्वियसली आप यहाँ पर यू मान लीजिए और यहाँ पर फाइनल वेलोसिटी आपका एच हाइट पे जीरो हो गया है, राइट। तो इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी आप जीरो मान लीजिए लोएस्ट पॉइंट पे, और काइनेटिक एनर्जी आप मान सकते हैं half M U S square. Half M final potential energy आप लिख सकते हैं एम जी एच, क्योंकि एच हाइट ऊपर पहुंच चुका है, प्लस काइनेटिक एनर्जी फाइनल, आपको बस वहां तक बॉल को पहुंचाना है तो उसके लिए फाइनल काइनेटिक एनर्जी आप जीरो बोल सकते हैं। एम और एम कैंसिल हो जाएगा तो यू का जो वैल्यू हो जाएगा under root two G H. H height ऊपर पहुंचाने के लिए आपको वेलोसिटी देना पड़ता है under two G H, right. ये वैल्यू हम लोगों ने पहले भी देख रखा है, ऐसा कुछ वैल्यू। तो आप अगर पुट करेंगे तो हो जाएगा under root two G is G keep it as G, H होगा L into one minus cos theta. आप ऐसे भी सोच सकते हैं। चलिए मैं वैल्यू पुट कर देता हूँ, हम लोग इसको नहीं ज़्यादा नहीं खींचते हैं। देखिए आप जितना आप क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कीजिएगा आपको पता चलेगा कि कौन सा वैल्यू इम्पोर्टेंट होता है और कौन सा वैल्यू कम इम्पोर्टेंट होता है। One minus cos sixty, cos sixty is one by two, तो one minus one by two आपका वन बाई टू हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। तो ये वी जो हो जाएगा, यू का जो वैल्यू हो जाएगा अंडर रूट ट्वेंटी हो जाएगा, राइट। और आप बोल सकते हैं इसको two root five metres per second, correct. तो two root five metres per second, correct. तो ये आपका हो जाएगा u, which is velocity at lowest point to make the ball swing up to this point, to swing up to sixty degree, correct. तो सिक्सटी पहुंचाने के लिए इतना चाहिए। अब हम लोग पार्ट सी में आते हैं। पार्ट सी में आपसे ये पूछा गया है कि हम लोग इस केस में, सेकेंड केस में टेंशन कितना होगा लोएस्ट पॉइंट पे। तो आपको पता है कि लोएस्ट पॉइंट का हम लोगों ने अब एफ बी डी ऑलमोस्ट रट लिया है कि अगर आप you velocity देते हैं तो ऊपर की तरफ आपका टेंशन लगता है, नीचे की तरफ आपका एम जी लगता है, और एक और आपका लगने वाला है कौन सा फोर्स, जीरो फोर्स, और ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। तो आप इसको बोल सकते हैं M U S square by L, right. So will say that tension will act upward direction and M G plus M U S square by L will act in downward direction, so both will get balanced. So M G का जो वैल्यू बोल सकते हैं, मास हम लोगों ने शायद नहीं ले रखा है, करेक्ट, शायद हम लोगों ने मास नहीं ले रखा है। चलिए हम लोग मास कुछ ले लेते हैं, राइट। तो मास ऑफ बॉब आप मान लीजिए फोर के जी, हालांकि आप मास के टर्म में भी आंसर निकाल सकते हैं। तो जो four into G is ten plus M U S square का वैल्यू आपका ट्वेंटी रूट ट्वेंटी का स्क्वायर, जो कि ट्वेंटी आप बोल सकते हैं। हाँ सॉरी, आप मास का वैल्यू आप लोगों ने फोर ले रखा है, तो यह हो जाएगा four into twenty by L जो है आपका कितना है टू मीटर्स, राइट। तो यहाँ भी आपका हो जाएगा फोर्टी प्लस फोर्टी, एक्चुअली जो टेंशन हो जाएगा आपका एटी NEWTON, तो टेंशन होगा आपका एक्चुअली एटी NEWTON, राइट। तो इस तरह से हम लोग का दोनों बन गया। तो सिंपल था आपका, लेकिन एंटरटेनिंग क्वेश्चन था। एक क्वेश्चन को सिंपल भी नहीं बोल सकते हैं, लेकिन ऐसे अगर आप अप्रोच करते हैं, आप कुछ वैल्यूज़ को ध्यान में रखते हैं तो क्वेश्चन सिंपल रहेगा, राइट। चलिए हम लोग इसको अब डिस्कस करते हैं। ये भी क्वेश्चन काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, राइट। अब इसको एक्चुअली समझना पड़ेगा। अब यही होती है कि आप कितना इमेजिन कर पाते हैं उस पर आपका डिपेंड करता है क्वेश्चन को आप कैसे अप्रोच कर पाते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर टू है दिया कि if the nail if the nail is at a distance x below the hinge, hinge आपका देख सकते हैं सेंटर पे एक हिंज रखा, उससे आपका स्ट्रिंग टाइड है।
hinge, then find the minimum value of x so that bob is able to make full rotation around nail. तो x distance पे हम लोगों ने नेल रखा है, ये आपका नेल हो गया, और मैंने इसको बॉब को यहाँ से छोड़ा है, मैंने बॉब को यहाँ से छोड़ा है, राइट। तो जैसे सोचिए, इमेजिन कीजिए, ये एक्चुअली वर्टिकल सर्कुलर, ये ऐसा मानिए कि एक वॉल है, राइट, राइट। वॉल में यहाँ हम लोगों ने हिंज कर रखा है, मतलब यहाँ भी आपने टाइट कर रखा है स्ट्रिंग को, और उसके एक्स डिस्टेंस नीचे आप लोगों ने क्या कर रखा है, उसके एक्स डिस्टेंस नीचे आप लोगों ने रखा है, वेट अ सेकेंड, क्या बताएँ, ये अपडेट के कारण इतना दिक्कत हो रहा है, होप कि लिखे हुए चीज़ें इरेज ना हो जाएं। और यहाँ से एक्स डिस्टेंस नीचे, यहाँ से जो है एक्स डिस्टेंस नीचे जो है आपका एक नेल है। तो होगा क्या एक्चुअली, आपको इमेजिन करना होगा कि ये वर्टिकल वॉल है, ठीक है, और यहाँ आपने उसको टाइट कर रखा है, टाई कर रखा है स्ट्रिंग को। तो जैसे ही आप स्ट्रिंग को छोड़ेंगे तो स्ट्रिंग ये नीचे बॉब आएगा, नीचे की तरफ ऐसे ऐसे आएगा, लेकिन यहाँ आते ही जैसे ही ये नीचे पहुँचेगा, अब उसके बाद होगा क्या कि ये जो स्ट्रिंग है वो नेल के अराउंड अटैच हो जाएगा। एक्चुअली नेल जैसे नेल उसको रोक लेगा, अब पूरे स्ट्रिंग को स्विंग नहीं करने देगा। और उसके बाद क्या होगा एक्चुअली, अब वो स्ट्रिंग जो है नेल को सेंटर मानते हुए इसके अराउंड रोटेट करना शुरू कर देगा, नेल को सेंटर मानते हुए उसके अराउंड रोटेट करना शुरू कर देगा और इस तरह से circular motion करेगा। हम लोग को अभी एग्जैक्टली नहीं पता है कि कितना लेंथ है, तो इसलिए मैं इमेजिनेशन ले रहा हूँ, तो हम लोग थोड़ा कम ही रखते हैं। लेकिन हम लोग को इतना बात पता है, वन सेकेंड, हम लोग को इतना बात पता है ये कि अगर ये इसके अराउंड, अ, स्विंग करेगा, वेट अ सेकेंड, ये ज़्यादा कुछ हो गया, हाँ, तो अगर ये इसके अराउंड स्विंग करेगा तो ये ऐसे यहाँ आ जाएगा और इसके अराउंड स्विंग करना शुरू कर देगा तो इसको सेंटर मान लेगा, राइट, इसको सेंटर मान लेगा और ऐसे कुछ घूमेगा, करेक्ट। तो ये जो लेंथ हो जाएगा ये एल माइनस एक्स होगा, ये लेंथ कितना हो जाएगा, एल माइनस एक्स। तो एक्चुअली अब जो सर्किल का रेडियस हो जाएगा वो एल माइनस एक्स हो जाएगा। सर्किल का जो रेडियस होने वाला है कितना है, एल माइनस एक्स। तो देखिए आपको पता है कि ये एल हाइट, अभी जो बॉब है यहाँ से कितना नीचे आया, एल हाइट नीचे आ चुका है। तो एल हाइट अगर नीचे आ चुका है तो उसके पास जो स्पीड होगा वो होगा under root two G L. यहाँ लोएस्ट पॉइंट पे आते आते उसके पास जो स्पीड हो जाएगा, इस वी का वैल्यू अगर हम लोग बोले तो under root two G L होगा। मैंने कैसे निकाला, तो आप यहाँ पर का वेलोसिटी पॉइंट वन का वेलोसिटी आपको पता है कि वेलोसिटी यहाँ पर ज़ीरो है, मैंने इसको यू मान रहा हूँ, इसको मैं एक्चुअली we मान रहा हूँ, राइट। आप इसमें कंफ्यूज नहीं होना है कि सर उसको कैसे वी नाम दे दिया। तो अगर मैं, मैं क्या करने वाला हूँ, मैं आपको बता दे रहा हूँ कि यहाँ से मैं वी को निकाल लूँगा कि वी कितना आएगा एल के टर्म में, और इस v का value under root five G R होना चाहिए। और मैं आर किसका नाम दे रहा हूँ, तो आर इस नए रेडियस का नाम दे रहा हूँ। आर जो है वो एल माइनस एक्स हो चुका है। आर कितना हो चुका है, एल माइनस एक्स लेंथ।
तो इस नए रेडियस का वैल्यू जो है वो आर है, इस नए रेडियस का वैल्यू क्या है वो आर है, और सर्किल जो है वो आर रेडियस में रोटेट करेगा, ठीक है। और उस आर रेडियस के अकॉर्डिंग अगर इसको इसके अराउंड फुल सर्किल रोटेट करना है, इस नेल के अराउंड अगर इसको फुल सर्किल रोटेट करना है, तो इसका जो वेलोसिटी होना चाहिए लोएस्ट पॉइंट पर under root five G R होना चाहिए। फाइव जी क्या होना चाहिए, आर होना चाहिए, राइट। तो मैं कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी, अगर मैं सोल्यूशन की बात करूं तो conservation of mechanical energy between point, हम लोग किसके किसके चलेंगे, point one and two. Point one जो है वहाँ मैंने नाम दिया है, पॉइंट टू जो है लोएस्ट पॉइंट पे नाम दिया है, पॉइंट वन आपका यहाँ पर नाम है, राइट। तो मैं लिखूँगा U I plus K I is equal to U F plus K F, right. तो इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी आपका एम जी एल हो जाएगा plus kinetic energy zero, final potential energy आपका जीरो लेना है लोएस्ट पॉइंट पर, काइनेटिक एनर्जी आप लिख सकते हैं half M V S square. So from here actually will get V is equal to under root two G L. और मैंने आपको ऑलरेडी बताया था कि देखिए कुछ खास है नहीं आपका, एच हाइट नीचे आता है, अगर ड्रॉप करते हैं जीरो वेलोसिटी से तो एल हाइट नीचे या एच हाइट कोई भी चीज़ नीचे आता है तो उसके पास वेलोसिटी होता है ना टू जी एच। ये हम लोगों ने काइनेटिक्स में ही पढ़ा था। तो ये वो भी एक्चुअली कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी से ही रिलेटेड है, वो भी जो वैल्यू आ रहा है वो कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी से रिलेटेड है आपका, राइट। तो उसी कारण से यहाँ अगर एल हाइट वो नीचे आता है रेस्ट से रिलीज करने पे, याद रखिए कि रेस्ट से रिलीज करने पे, क्योंकि इनिशियल वेलोसिटी क्या है, यू का वैल्यू आप देख सकते हैं U is equal to zero, तो रेस्ट से रिलीज करने पे एल हाइट अगर नीचे आता है तो उसका वेलोसिटी हो जाएगा under root two G L, उसका जो पोटेंशियल है वो काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगा। अब मैं क्या बोलूँगा कि to complete full circle around the nail, to complete full circle around nail the velocity should be equal to v should be equal to under root 5gr, correct. और v का वैल्यू क्या है, under root 2gl. So this value should be equal to under root 5g. What is the value of r? It's L minus x, right? The value of, uh, r is L minus x. So इसको हम लोग अगर डिवाइड स्क्वायर कर लेंगे तो आपका जाएगा 2gl is equal to 5gl minus x. आप जी जी को कैंसिल कर दीजिए तो आपका हो जाएगा 2L is equal to 5L minus 5x. So from here actually you will get x is equal to 3L by 5. So this will the value of x, correct. ये आपको याद रखना है। तो इतने डिस्टेंस पे अगर आप नेल को डालते हैं तो उस नेल के अराउंड ये पूरा सर्किल को कंप्लीट कर सकता है रोटेट कर कर, करेक्ट। चलिए अब हम लोग इस क्वेश्चन पे आते हैं। Uh, there is a vertical circular track of radius r, then find minimum height h so that, so that block can reach the top of track.
तो देखिए आप लोग सोचें कि अरे यार ये तो नया कुछ आ गया है, क्या आप करें, कैसे करें, ऐसे वैसे। देखिए फिजिक्स में यही होता है कि क्वेश्चंस जो जिसके पास एक्चुअली जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं I Q based question पूछे जाते हैं। आपके जो क्वेश्चंस रहेंगे वो फिजिक्स के साथ साथ आपके I Q level भी टेस्ट, I Q level को भी आपका टेस्ट करता है, राइट। तो इसी कारण से शुरुआत में इतना वो डरावना रहता है, इतना डरावना रहता है वो कि आप उसको देखते ही छोड़ दोगे। वो लंबा चौड़ा लिख देगा इसी चीज़ को जो मैंने तो प्रिसाइज कर कर लिखा है, वो इतना लंबा चौड़ा कर कहानी बनाएगा, वो mu is equal to zero diagram में नहीं देगा, वो कहीं लिख देगा बीच में। दिक्कत ये करता है कि mu is equal to zero को डायग्राम में नहीं देगा तो जानेगा कि बच्चा तुरंत देख लेगा, तो कहीं लिख देता है। उसके बाद मास को मेंशन करेगा, कुछ कॉम्प्लिकेटेड सा, ऐसे देगा वैसे देगा। तो वही दिक्कत होती है कि लोग नर्वस हो जाते हैं। अब देखिए मैं क्या बोल रहा हूँ कि ये जो चीज़ है हम लोग पढ़ चुके हैं। कैसे पढ़ चुके हैं कि देखिए अगर कोई भी चीज़ circular motion कर रही है ट्रैक में, ये सर्कुलर ट्रैक है, ठीक है, ये स्ट्रिंग वगैरह नहीं है। आप इमेजिन कीजिए कि एक वर्टिकल, आप ऐसा मान सकते हैं कि एक वर्टिकल ट्रैक है, राइट। हम लोगों ने किस तरीके से कंक्रीट का कुछ वर्टिकल ट्रैक बना रखा है, प्रोवाइडेड it's smooth, right. तो अगर एक वर्टिकल ट्रैक है तो इससे आपको अगर ब्लॉक को आप कुछ वेलोसिटी देते हैं तो होता क्या है कि ये ब्लॉक ऊपर की तरफ जाता है, स्मूथ आप मानिए तो ब्लॉक ऊपर की तरफ जाता है। अब ये जो होता है क्या कि अगर थोड़ा कम वेलोसिटी देंगे, मतलब जितना वेलोसिटी को आप बढ़ाते जाएंगे ऐसे जाते जाएगा, लेकिन होता क्या है कि थोड़ा अगर कम वेलोसिटी, ज़्यादा वेलोसिटी तो दे रहे तो बढ़ रहा है, लेकिन कुछ होता है कुछ ज़्यादा वेलोसिटी देने पे नीचे ऐसे गिर जाता है, कुछ और ज़्यादा वेलोसिटी तो और ऊपर तक जाएगा। तो आप सोचिए कि किस केस को फॉलो कर रहा है। ये जो स्फीयर है, ये आप ब्लॉक को मानिए, ये सिलेंडर के इनसाइड ये रखा हुआ है। आप मान सकते हैं ये ब्लॉक जो है सिलेंडर के इनसाइड रखा हुआ है। तो सिलेंडर के इनसाइड रखा हुआ है, सिलेंडर आपका वर्टिकली रखा हुआ है। इसका जो क्रॉस सेक्शन में सिलेंडर का दिखा रहा हूँ आपका, तो क्रॉस सेक्शन जो है सिलेंडर का वो वर्टिकल है। तो अगर आप ब्लॉक को यहाँ से थ्रो आउट करेंगे तो जैसे जैसे आप आपका वेलोसिटी बढ़ते गए ये ऊपर जाते जाएगा और हो सकता है कहीं पे कांटेक्ट लूज कर दे और नीचे गिर जाए, राइट। तो ये किस केस को फॉलो कर रहा है? तो ये एक्चुअली फॉलो कर रहा है स्ट्रिंग वाले केस को। ये स्ट्रिंग वाले केस को फॉलो कर रहा है। जैसे कि स्ट्रिंग में टेंशन जीरो होता था, स्ट्रिंग में क्या होता था कि टेंशन जीरो होता था, वैसे ही इस केस में क्या जीरो हो जाएगा, इस केस में आपका नॉर्मल रिएक्शन दो दोनों जो ब्लॉक है और जो सरफेस है उस दोनों के बीच में नॉर्मल रिएक्शन जैसे ही जीरो होंगे वैसे ही ढब से गिर जाएगा, राइट। आपको क्या करना है कि इसको circular motion अगर कंप्लीट करवाना है तो आपको नॉर्मल रिएक्शन यहाँ तक जीरो नहीं होने देना है। अगर यहाँ तक आपका जीरो नहीं हुआ तो आगे अभी जीरो नहीं होगा।
तो अगर आपको ऐसे केसेस पूछे कि कोई सर्कुलर ट्रैक पे ऐसे बॉल रिवॉल्व कर रहा है, कुछ ऐसा पूछे, तो आपको याद रखना है कि that will match with the case of circular motion with the help of string, rod का नहीं स्ट्रिंग, क्योंकि रॉड कभी लूज नहीं होता था, रॉड में कभी बॉल लूज होकर गिरता नहीं था, स्ट्रिंग में गिरता था। और यहाँ भी वही हो रहा है कि जब इसको आप थ्रो करेंगे ऊपर, ये क्या आ गया, जब इसको आप ऊपर थ्रो करेंगे तो बॉल लूज हो, बॉल जो है कांटेक्ट छोड़ सकता है, बॉल जो है कांटेक्ट छोड़ सकता है, कांटेक्ट छोड़ते ही नॉर्मल जीरो हो जाएगा, जस्ट लाइक वहाँ टेंशन जीरो हो जाया करता था, राइट। तो इसको आप पढ़ चुके हैं, तो अगर आप इसको पढ़ चुके हैं तो इसको बॉल को अगर हाईएस्ट पॉइंट तक भेजना है तो आपको लोएस्ट पॉइंट पे यहाँ पर velocity hundred root five G R करना होगा। इस पॉइंट पे वेलोसिटी क्या करना होगा, under root five G R. So हम लोग का अब सोल्यूशन आसान से पता चल चुका है। मैं क्या बोलूँगा कि to reach the ball, the ball at topmost point, topmost point it should have velocity v is equal to under root 5gr at lowest point of circular track. Lowest point of what? Circular track. तो इतना इसके पास होना चाहिए। तो मैं क्या बोलूँगा कि अब, अब बात सिंपल है, ठीक है। अब देखिए अगर आप थोड़ा और ज़्यादा ट्रिक यूज़ करें तो मैं क्या बोलूँगा कि आपने इसको एच हाइट से रिलीज़ किया, फ्रिक्शन तो जीरो है, तो एच हाइट से अगर नीचे आता है कोई बॉल तो कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी आप लगा कर देख लीजिए, velocity under two G H होता है। मैं लगा दूँ, देखिए आप लगाइए applying conservation of mechanical energy, conservation of mechanical energy between, between इसको मैं बोल सकता हूँ हाईएस्ट एंड लोएस्ट पॉइंट, ठीक है। और मैं हाईएस्ट और लोएस्ट पॉइंट जो नाम दे रहा हूँ, इसको पॉइंट वन को मैं हाईएस्ट दे रहा हूँ और जो पॉइंट टू है उसको मैं लोएस्ट दे रहा हूँ, राइट। तो आप लिखेंगे कि यू आई प्लस क्या K E I is equal to U F plus K E F, right. तो आप इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी लिखेंगे M G H, kinetic energy तो आपने रेस्ट से छोड़ा है तो जीरो ही लिखेंगे, फाइनल पोटेंशियल आप जीरो लिखेंगे और काइनेटिक एनर्जी लिखेंगे हाफ एम वी स्क्वायर। तो आप देखिए कि वी का जो वैल्यू आ गया under root two G H. तो इसलिए मैं बताता हूँ कि कुछ वैल्यूज़ जो हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यही सब जो वैल्यूज़ होते हैं किसी का कॉन्फिडेंस, आपका कॉन्फिडेंस बूस्टअप करेगा और साथ ही साथ क्वेश्चंस को सॉल्व करने में सॉर्ट करेगा, राइट। कोई अगर नॉर्मल सा बच्चा होगा तो कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी ये वो अगर वैल्यू इसको याद नहीं हुआ तो कितना सॉल्व करेगा आपको पता है। यहाँ पर उसको वेलोसिटी अगर पता नहीं हो कि under root five G R होगा तो यहाँ से निकालेगा, अगर उसको बेसिक ही आइडिया तो यहाँ से निकालेगा हाईएस्ट पॉइंट से, फिर हाईएस्ट पॉइंट पर आपका नॉर्मल रिएक्शन को जीरो करेगा, ऑलमोस्ट नॉर्मल क्या करेगा जीरो करेगा, उससे वेलोसिटी निकालेगा, इतना करना पड़ेगा। लेकिन अगर आपको वैल्यूज़ याद हैं तो आपका कॉन्फिडेंस भी बूस्टअप होगा और क्वेश्चन शॉर्ट होंगे तो मैं क्या बोलूँगा, तो आप under root two G H होगा तो आप बोल सकते हैं कि under root two G H जो वी हो चुका है under root two G H should be equal to under root five G R, right. So if you solve this will get H equal to five R by two. तो ये आपका actually two point five R, two point five R के बराबर होना चाहिए हाईएस्ट पॉइंट, सर्कुलर के ट्रैक के हाईएस्ट पॉइंट तक पहुंचने के लिए, राइट। क्योंकि आपको ये ध्यान रखना है कि वो कांटेक्ट ना लूज़ करें। मेन यहाँ दिक्कत यह है कि कांटेक्ट लूज़ नहीं करना है, आपको जीरो वेलोसिटी से हाईएस्ट पॉइंट पे नहीं पहुंचाना है। जो हाईएस्ट पॉइंट है वहाँ पर आपको जीरो वेलोसिटी से नहीं, बल्कि ये आपको ध्यान देना है कि कांटेक्ट लूज ना करें। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। The previous question, find the normal force between track and the block when it reaches horizontal, reaches horizontal to centre. तो आपको ऐसे पॉइंट पे निकालना है जब वो सेंटर के जस्ट हॉरिजॉन्टली पहुंच जाए, राइट। चलिए डायग्राम तो बिल्कुल सही है। पिछले ही क्वेश्चन में आपको ऐसे पॉइंट पे निकालना है जब वो सेंटर के हॉरिजॉन्टली पहुंचे। अब देखिए मैं इसको ट्रिक के साथ कैसे, मतलब ट्रिक से नहीं, लेकिन कैसे इसको निपटाता हूँ मैं। 2.5 और आपको इतना स्पीड बना लेना है और ये पॉसिबल है, लोग ऐसा करते हैं, ठीक है। आप क्वेश्चंस को देखते रहिए, आपको ध्यान धीरे धीरे हो जाएगा। तो आपको यहाँ जब पहुँचेगा तो उस केस में इसके पास नॉर्मल फोर्स कितना होगा ये दिखाना है। अब देखिए मैं कैसे यहाँ कमाल करता हूँ, क्वेश्चंस को कैसे अप्रोच करता हूँ। आप समझिए कि आपको इतना ही स्पीड मेंटेन करना है टॉप रैंकर बनने के लिए। तो देखिए अब है क्या, ये आपका हाइट हो गया है, अ, 2.5 आर. ग्राउंड से जो इसका हाइट है वो आर है सेंटर का, मतलब ये जो ब्लॉक है अभी ग्राउंड से वन, अ, ग्राउंड से आर हाइट पे है। तो जो स्टार्टिंग पॉइंट है, स्टार्टिंग पॉइंट के कंपैरिजन में वो कितना हाइट नीचे है, स्टार्टिंग पॉइंट के कंपैरिजन में ये जो हाइट है वो कितना नीचे है, क्योंकि वो हाइट हम लोगों को काम आएगा किसके लिए, स्पीड को निकालने के लिए। क्योंकि अगर हम लोग को ये पता चल जाए कितना हाइट नीचे है वो, तो एच डैश का वैल्यू आप लिख सकते हैं 1.5 आर, ये कितना हो जाएगा 1.5 R, right. So this is the value of H dash. अब देखिए मैंने अगर स्पीड निकाल लिया तो मैं बोलूँगा कि ये we speed हो गया। अब इस पर जो फोर्सेज लेंगे, नॉर्मल रिएक्शन सेंटर की तरफ लगेगा, जो नॉर्मल हो गया सेंटर की तरफ लगेगा, एम जी जो लगेगा आपका नीचे की तरफ लगेगा। याद रखिए कि वी जो है फोर्स नहीं है, और बाहर की तरफ लगेगा centrifugal force M V square by R, right. तो बाहर की तरफ क्या लगेगा, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। एक सेकेंड मैं आपको बता दूं कि वी जो है वो फोर्स नहीं है, तो ऐसी चीज़ों को जो फोर्स हम लोग ए बी डी में है जो एक्चुअली हम लोग फोर्स ही दिखाया करते हैं, ऑफिशियल मेथड है, ऐसे कोई दिक्कत नहीं है, आपको दिखा सकते हैं, लेकिन एफ बी डी में जो हम लोग बस फोर्स को दिखाया करते हैं। तो चलिए उसको हम लोग डिफरेंट कलर से कर देते हैं कि इसके पास स्पीड क्या है, वी है।
तो अगर मैंने स्पीड निकाली, मेरा तरीका यह है कि मैंने स्पीड निकालूंगा और स्पीड निकालने के बाद इसके एबीडी को मैं सॉल्व कर दूंगा, राइट। तो चलिए हम लोग स्पीड निकालें तो कितना हाइट नीचे आता है, जो पॉइंट है जिस पॉइंट पे हम लोगों ने एबी ड्रॉ किया है वो पॉइंट इनिशियल पॉइंट के कंपैरिजन में कितना हाइट नीचे है। तो H is H dash is equal to one point five R है। तो मैं यहाँ बोलूँगा कि जो वी का वैल्यू हो जाएगा, v will be equal to under root two G H dash, ठीक है। तो under root two G is okay, keep it as G into one point five R, right. तो हो जाएगा एक्चुअली आपका जो वैल्यू हो जाएगा, मैं इसको हटाता हूँ थोड़ा, तो जो वैल्यू हो जाएगा आपका under root three G R, ये आपका हो जाएगा वेलोसिटी। देखिए तो इतना वेलोसिटी, देखिए अब वेलोसिटी ऐसे निकालने के लिए बहुत लोग क्या करते हैं, देखिए जिसको आइडिया थोड़ा नहीं होता है वो क्या करता है कि पहले हाईएस्ट और लोएस्ट पॉइंट के बीच में निकालेगा, फिर यहाँ और यहाँ के बीच में लगा। नहीं, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी आप किसी भी दो पॉइंट के बीच में लगा सकते हैं, प्रोवाइडेड कोई नॉन कंजर्वेटिव फोर्स और, अ, फ्रिक्शनल फोर्स नहीं नाम का काम कर रहा हो और कोई एक्सटर्नल एजेंट नहीं काम कर रहा हो, तो ऐसे केस में सारे स्मूथ है, राइट। तो भी कह लो इतना हो गया। अब मैं क्या बोलूँगा कि इन एक्स डायरेक्शन, हम लोग अगर इन एक्स डायरेक्शन की बात करें, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन की, तो हम लोग यहाँ पर फोर्सेस को दिखा सकते हैं, फोर्सेस को बैलेंस कर सकते हैं। तो हम लोग लिख सकते हैं एन जो है इनसाइड फोर्स है, N will balance M V S square by R, right. So it will be M V S square is three G R by R. So यहाँ जो नॉर्मल जो फोर्स हो चुका है वो हो चुका है three G, sorry three M G, जो नॉर्मल फोर्स हो जाएगा आपका थ्री एम जी। देखिए कितना जल्दी हो चुका है, ठीक है। अगर आपको खुद से बनाना हो, किसी को समझाना नहीं, तो आप फटाफट यहाँ वेलोसिटी निकाले, वेलोसिटी को बैलेंस आउट कर दिए, राइट। तो इस तरह से हम लोग वहाँ पर कर सकते हैं। आपको हो सकता है थोड़ा डिस्टर्बेंस हो, मैं एक्चुअली बाहर आया हुआ हूँ आज, लेकिन काम नहीं रुकना चाहिए। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव को डिस्कस करते हैं। If, if H is equal to four R then find contact force between block and ground when ball, ball is at lowest point. जब बॉल लोएस्ट पॉइंट पे है, ball is at highest point. देखिए अब इसको हम कैसे सॉल्व करते हैं, फटाफट सॉल्व करना है हम लोग को। तो लोएस्ट पॉइंट पे अगर जब बॉल होगा तो हम लोग A B D lowest point पे ड्रॉ करेंगे। चलिए हम लोग येलो कलर को यूज करते हैं, ये आपका विजुअल होता है। तो ऊपर की तरफ आपका नॉर्मल रहेगा, नीचे की तरफ जो है एम जी लगने वाला है। क्या बताऊं, ये एप्पल वालों ने ऐसा अपडेट दिया है, जो कलर है वो तो काफ़ी अच्छा कर दिया, अब दिखता काफ़ी ज़बरदस्त है, लेकिन हाँ, और ये रिकॉर्डिंग भी आपका एच डी में होता है, ये फ़ायदा है। उसका साइज़ जो थर्टी मिनट्स के वीडियो रहते हैं उसका साइज़ जो है आपका 200 एम बी में आपको एच डी मिलेंगे, राइट। अब उसको शॉर्ट कंप्रेस वगैरह कुछ नहीं करना पड़ता है, हाँ कट करना पड़ता है और एरर्स को तो चेक करने ही पड़ते हैं। और नीचे जो है आपका एम जी लगने वाला है, राइट, ऊपर जो है आपका नॉर्मल लगने वाला है। अगर इसके पास वेलोसिटी भी हो तो भी वेलोसिटी के कारण मैं एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स को दिखा देता हूँ जिसको हम लोग बोलने वाले हैं M V square by R, right. अब दुनिया में सबको पता है, सोल्यूशन की बात करें तो दुनिया में मैं बोलूँगा कि सबको पता है कि इसको अगर मैं we one नाम दे दूँ तो चलिए we one नाम देता हूँ, तो we one का जो वैल्यू हो जाएगा under root two G H, under root two G and H is four R, it means under root eight G R, ये आपका we one हो जाएगा। और नॉर्मल आप बोल सकते हैं एन वन, इसको हम लोग अगर नाम दें एन वन एक्चुअली, तो एन वन जो आप बोल सकते हैं तो value of N one will be equal to M G plus M V one square by R, और it will become equal to M G plus M V one square is eight G R by R, right. So actually ये आपका नाइन एम जी हो गया। तो देखिए हम लोग लोएस्ट पॉइंट पे ऐसे NEWTON'S लगाते हैं, राइट। अगर आपको हॉरिजॉन्टल पोजीशन पे पहुंच जाए बॉल तो सेकेंड पार्ट पे हम लोग कैसे अप्रोच करेंगे, तो चलिए हम लोग फटाफट इसको ड्रॉ कर लेते हैं। ये आपका ऐसा हो गया, राइट। हम लोगों ने रिलीज किया इसको कितने से, फोर आर हाइट से। हम लोग का जो ए बी डायग्राम ड्रॉ करना है ग्राउंड से आर हाइट पे करना है, जो ब्लॉक आपका यहाँ होगा, ब्लॉक कहाँ होगा, यहाँ। तो अगर मैं सारे फोर्सेस को दिखाऊं, लेट्स यूज़ येलो कलर, अगर मैं सारे फोर्सेस को दिखाऊंगा तो यहाँ पर आपको पता है कि नॉर्मल होता है नीचे की तरफ एम जी एक्चुअली होता है, एम जी आपका वर्टिकल में है। बाहर की तरफ अगर इसके पास वेलोसिटी we to हो, एन टू नाम दे देते हैं, तो ये आपका हो जाएगा M V two square by R, right, small R. अब देखिए इस पॉइंट से कितने, कितना हाइट नीचे है ये भी हम लोग को निकालना होगा। तो ये आपको पता है कि एच का जो वैल्यू है वो आपका फोर आर हो चुका है। जो एच डैश होगा, H dash will be equal to, H dash will equal to four R minus R, ये आपका कितना हो जाएगा four R minus R which will equal to actually three R. तो ये थ्री आर नीचे है, तो वेलोसिटी तो निकालना बिल्कुल ही आसान है। वेलोसिटी जो आप we to बोल सकते हैं, under root two G H dash आप बोलेंगे, डायरेक्ट आप बोलते हैं एच, एच डैश हाइट नीचे आने पे, तो इसको आप बोलेंगे two G H dash is three R, right. तो वेलोसिटी हो गया जो कि बोल सकते हैं under root six, under root six G R, right. क्या बोल सकते हैं, under root six G R.
आप एन टू को बोल सकते हैं, N two will balance outside force M V square by R. देख रहे हैं कि M V square by R बाहर की तरफ लग रहा है, एन टू जो है अंदर की तरफ लग रहा है, राइट। आप देख सकते हैं एक्स डायरेक्शन में। तो एक्स डायरेक्शन में अगर आप फोर्सेज को वहाँ पर बैलेंस आउट करते हैं, स्यूडो फोर्स और सेंट्रीपिटल फोर्स, तो हो जाएगा आपका N two will be equal to M V two square by R and if you put the value of V two, आप इसको फटाफट कर सकते हैं, लेकिन मैं थोड़ा आराम से कर लेता हूँ, क्या दिक्कत है। तो ये आपका हो जाएगा N two will be equal to how much, it will be six M G. देखिए फटाफट कैसे हो गया, कुछ दिक्कत ही नहीं है। तो इसलिए मैं बोलता हूँ कि आपको कुछ वैल्यूज़, कुछ ट्रिक्स जो है याद करने होते हैं। आपको याद किसको करना है वो आपको जानने के लिए आपको वीडियोस देखना पड़ेगा, सॉल्व क्वेश्चन को सॉल्व करना पड़ेगा। लेकिन मैक्सिमम जो चीज़ें हैं, बेसिक चीज़ें जो आपको याद रखनी है, वो मैं क्वेश्चंस एग्जाम क्लास में करवा देता हूँ, राइट। तो तब तक के लिए।